हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है career life 247 YouTube channel पे। आज है 29 अप्रैल 2020 और आज हम लोग 29 अप्रैल का Current Affairs करेंगे और इससे जो भी रिलेटेड फैक्ट्स होगा वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। आज का मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व कार्यस्थल स्वास्थ्य व सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो इस दिवस को मनाया गया है 28 अप्रैल को। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अब ये जो विश्व कार्यस्थल स्वास्थ्य व सुरक्षा दिवस है, इसको मनाया क्यों जाता है? इसको मनाया जाता है कार्यस्थल पर स्वास्थ्य और सुरक्षा को सुनिश्चित करने के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। और इस दिवस को 28 अप्रैल को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 28 अप्रैल को ही अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा हर साल इस दिवस को मनाए जाने का घोषणा किया गया था और तब से हम लोग 28 अप्रैल को विश्व कार्यस्थल स्वास्थ्य व सुरक्षा दिवस मना रहे हैं। इस दिवस का थीम इम्पॉर्टेंट है। तो विश्व कार्यस्थल स्वास्थ्य व सुरक्षा दिवस का 2020 का थीम क्या है? Safety and health at work can save lives. क्या है? Safety and health at work can save lives. तो आपको इसका थीम याद रखना है। अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की। तो इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1919। कब हुआ था? 1919। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड। और अभी वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अध्यक्ष कौन है? गाय राइडर। क्या नाम है उनका? गाय राइडर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस एथलेटिक्स पर डोप टेस्ट में फेल होने पर चार साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो इनका नाम है झूमा खातून। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। झूमा खातून हैं जो भारत की मध्यम दूरी की धाविका हैं और इन्हीं पे डोप टेस्ट में फेल होने पर चार साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। अब हम बात करते हैं वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी की। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मॉन्ट्रियल, कनाडा। और इसके जो भी वर्तमान में अध्यक्ष हैं उनका क्या नाम है? विटोल्ड बांका। क्या नाम है? विटोल्ड बांका। नेक्स्ट है, हाल ही में विजय मिश्रा का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो वो एक गायक थे। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। और ये उड़ीसा के प्रसिद्ध गीतकार थे और ये गीतकार होने के साथ साथ उड़ीसा के प्रसिद्ध नाटककार भी थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। उनका क्या नाम है? विजय मिश्रा। अब ये उड़ीसा के विजय मिश्रा का निधन हो गया है तो उड़ीसा की राजधानी कहाँ है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के जो अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं उनका क्या नाम है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल। क्या नाम है उनका? गणेशी लाल। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने कोविड नाइन्टीन के कारण पिच ब्लैक 2020 युद्ध अभ्यास को रद्द कर दिया है? तो इस युद्ध अभ्यास को रद्द कर दिया गया है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
ये जो पिच ब्लैक 2020 युद्ध अभ्यास है ये 27 जुलाई से 14 अगस्त के बीच आयोजित होने वाला था ऑस्ट्रेलिया में, जिसे कोविड नाइन्टीन के कारण रद्द कर दिया गया है। यह अभ्यास है जो रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स द्वारा आयोजित एक द्विवार्षिक युद्ध अभ्यास है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी 1981 में हुई थी। अभी इस युद्ध अभ्यास को ऑस्ट्रेलिया में रद्द कर दिया गया है। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? कैनबरा। और ऑस्ट्रेलिया के भी वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? Scott John Morrison. और ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है? ऑस्ट्रेलियाई डॉलर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइलों का सफल परीक्षण किया है? तो यह है पाकिस्तान। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अभी पाकिस्तान की नौसेना ने उत्तरी अरब सागर में एंटी शिप मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। अब ये एंटी शिप मिसाइल है क्या? तो ये वैसा मिसाइल होता है जिसका इस्तेमाल बड़ी नावों और जहाज़ों के खिलाफ में किया जाता है। अभी भारत के पास कौन-कौन सी एंटी शिप मिसाइलें हैं? तो भारत के पास अभी ब्रह्मोस, निर्भय, धनुष, ब्रह्मोस टू और ब्रह्मोस एनजी जैसी खतरनाक एंटी शिप मिसाइलें हैं। अब हम बात करते हैं पाकिस्तान की। तो पाकिस्तान की राजधानी कहाँ है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान का मुद्रा क्या है? पाकिस्तानी रुपया। और पाकिस्तान के अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? इमरान खान। और पाकिस्तान के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? ममनून हसन। क्या नाम है उनका? ममनून हसन। नेक्स्ट है, हाल ही में पीसीबी ने भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण किस बल्लेबाज पर प्रतिबंध लगाया है? तो उनका नाम है उमर अकमल। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। उमर अकमल है जो एक पाकिस्तानी बल्लेबाज हैं जिन पे तीन साल तक क्रिकेट के किसी भी फॉर्मेट में खेलने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। और किसने लगाया है? पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने लगाया है, पीसीबी ने लगाया है। नेक्स्ट है, हाल ही में जेम्स एम बेग्स का निधन हो गया है, वे किससे संबंधित थे? तो वे संबंधित थे नासा से। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। जेम्स एम बेग्स थे जो पूर्व नासा के प्रमुख थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है और वे नासा के छठे प्रशासक थे। अब हम लोग बात करते हैं नासा की। तो नासा का फुल फॉर्म क्या होता है? National Aeronautics and Space Administration. क्या होता है? National Aeronautics and Space Administration. इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को हुआ था। कब हुआ था? 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को हुआ था। नासा का मोटो क्या है? For the benefit of all. क्या है? For the benefit of all. और नासा के भी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? जिम ब्रिडेनस्टाइन। कौन है? Jim Bridenstine. Next है, हाल ही में किसने हाइड्रोजन ईंधन बस और कार लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है एनटीपीसी के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
अभी एनटीपीसी ने लेह और दिल्ली में 10 हाइड्रोजन सेल आधारित इलेक्ट्रिक बस और कार को लॉन्च किया है। इस हाइड्रोजन ईंधन बस और कार को लॉन्च किया गया है किसके सहयोग से? तो ये लॉन्च किया गया है नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सहयोग से। इसको लॉन्च करने का जो मेन उद्देश्य है वो है हाइड्रोजन चालित वाहनों को डीकार्बोनाइजिंग गुणवत्ता चरण में लॉन्च करना है। अब इसको लॉन्च किया गया है एनटीपीसी के द्वारा। तो एनटीपीसी का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 7 नवंबर 1975 को हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली, इंडिया। और इसके जो अभी वर्तमान में सीईओ हैं उनका क्या नाम है? अरूप रॉय चौधरी। क्या नाम है उनका? अरूप रॉय चौधरी। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने COVID nineteen tools act accelerator launch किया है? तो ये है डब्ल्यू एच ओ। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अभी डब्ल्यू एच ओ ने अंतर्राष्ट्रीय संगठन जैसे U N T A I D हो गया, सी ई पी आई होगा, इनके साथ मिलकर इस COVID nineteen tools act accelerator को लॉन्च किया है। इस एक्सेलरेटर को लॉन्च करने का जो मेन उद्देश्य है वो है कोविड नाइन्टीन को उपचार उपलब्ध कराना, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, सभी लोगों को समान रूप से उपचार उपलब्ध कराना है। अब इस एक्सेलरेटर को लॉन्च किया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? World health organisation. इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 7 अप्रैल 1948 को। और इसका भी मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड। और डब्ल्यू एच ओ के जो भी वर्तमान में डायरेक्टर जनरल है उनका क्या नाम है? टेड्रोस अधनम। क्या नाम है उनका? टेड्रोस अधनम। नेक्स्ट है, हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति ने ओ ई सी डी में किसको अमेरिकी दूत के रूप में नामित किया है? तो ये है मनीषा सिंह। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अभी अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय अमेरिकी मनीषा सिंह को ओ ई सी डी में अमेरिकी दूत के रूप में नामित किया है। और ये जो मनीषा सिंह हैं वो अभी वर्तमान में विदेश विभाग में आर्थिक और व्यावसायिक मामलों की राज्य सचिव हैं और इन्हें ही ओ ई सी डी में अमेरिकी दूत के रूप में नामित किया गया है। अब हम बात करते हैं यूएसए की। तो इसकी राजधानी कहाँ है? वाशिंगटन डीसी। और इसकी मुद्रा क्या है? डॉलर। और यूएसए के जो भी राष्ट्रपति हैं उनका क्या नाम है? Donald Trump. नेक्स्ट है, हाल ही में किस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में अतिरिक्त 29% हिस्सेदारी खरीदने की मंजूरी दी है? तो यह है एक्सिस बैंक। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अभी एक्सिस बैंक के बोर्ड ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में 29% की हिस्सेदारी खरीदने की मंजूरी दी है। अभी वर्तमान में मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज की मैक्स लाइफ में बहत्तर पॉइंट पाँच परसेंट की हिस्सेदारी है और मित्सुई सुमितोमो बीमा में 25.5% की हिस्सेदारी है और एक्सिस बैंक का 29% हिस्सेदारी है। अब हम बात करते हैं एक्सिस बैंक की। तो एक्सिस बैंक का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 3 दिसंबर उन्नीस को हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। और इसके जो भी वर्तमान में सीईओ हैं उनका क्या नाम है? अमिताभ चौधरी। क्या नाम है उनका? अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने भारत में 5G network क्षमता बढ़ाने के लिए नोकिया के साथ समझौता किया है? तो ये है एयरटेल। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अभी एयरटेल ने नेटवर्क क्षमता को बढ़ाने के लिए नोकिया को एक बिलियन डॉलर के साथ समझौता किया है। इस एग्रीमेंट का मेन उद्देश्य है भारतीय एयरटेल के ग्राहकों को बेहतर कनेक्टिविटी प्रदान करना। अभी वर्तमान में भारतीय एयरटेल के एमडी एंड सीईओ कौन है? गोपाल विट्टल। क्या नाम है उनका? गोपाल विट्टल। और नोकिया के अभी अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है वर्तमान में? राजीव सूरी। क्या नाम है उनका? राजीव सूरी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने आरबीआई के साथ 40 करोड़ डॉलर की करेंसी एक्सचेंज करने की घोषणा की है? तो यह है श्रीलंका। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अभी श्रीलंका ने आरबीआई के साथ 40 करोड़ डॉलर की करेंसी एक्सचेंज करने का घोषणा किया है। अभी कोविड नाइन्टीन के कारण जो भी अर्थव्यवस्था पे इफेक्ट पड़ा है उसमें वित्तीय स्थिरता को लाने के लिए ये कदम उठाया गया है। अब हम बात करते हैं श्रीलंका की। तो श्रीलंका का राजधानी कहाँ है? कोलंबो। इसका मुद्रा क्या है? श्रीलंकाई रुपया। और जो अभी वर्तमान में श्रीलंका के राष्ट्रपति हैं उनका क्या नाम है? गोटबाया राजपक्षे। क्या नाम है उनका? गोटबाया राजपक्षे। नेक्स्ट है, हाल ही में दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश कौन बन गया है? तो ये है भारत। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। भारत है जो दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश बन गया है। अब भारत है जो थर्ड पोजीशन पर है, तो पहला और दूसरा पोजीशन पर कौन है? तो जो पहला पोजीशन पे है वो अमेरिका है और जो सेकेंड पोजीशन पर है वो चीन है। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें। आज के वीडियो का पीडीएफ का लिंक टेलीग्राम चैनल पर दे दिया गया है, आप उस लिंक को क्लिक करके आज के वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आप इस पेज को फेसबुक और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। नीचे प्लेलिस्ट का दो लिंक दिया गया है, पहले लिंक पे आप क्लिक करके Daily Current Affairs का वीडियो देख सकते हैं और जो दूसरा लिंक है आप इस लिंक पे क्लिक करके Railway GK वन लाइन का वीडियो देख सकते हैं। Thanks for watching.